वेल्कम्टो में चैनल सद्टी गारण वेक बड़ फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों आज हम करेंगे शमी के प्लांट की रूट प्रोनिंग और इसकी रिपोर्टिंग चलिए जानते हैं कि किस तरीके से इसका हम रिपोर्ट कर सकते हैं और कैसे इसकी रूट प् तो मैंने जो टूटा हुआ गंबला है उसको हटा दिया और देखिए इस तरीके से उसके बाद दूप निकला ही तो यह पूरा थोड़ा सा शोक में आ गया है प्लांट इस तरह से योगपन पड़ा हुआ है सुबह से और अभी मैं इसकी वीडियो बनानी थी इसलिए मैंने इसको सुबह में रिपोर्ट नहीं किया शमी प्लांट की रूट करने से पहले निकालना होगा क्योंकि इसकी जड़े प्लास्टिक के पोट के अंदर यह लगा हुआ था यह मेरा लास्ट यर का प्लांट है बहुत अच्छी ग्रोथ इसकी चल रही थी मैंने इसको बार-बा चीटिया उसने अपना घर बना लिया तो से मिटी अंदर से इसकी खाली हो चुकी है यानि कि एर गैप इसके अंदर बना हुआ है तो रूट प्रूली के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कि इसकी जड़ों को प्लांट की जो रूट बोले उसको हमें डैमेज नहीं करना है बस कि जड़ों को नीचे से लगवग 50 परसेंट इसको किसी शार्फ चीज से कट कर दीजिए देखिए मैं यह शार्फ वाली जो करनी होती है इसका यूज कर रही हूं जितना इससे कटता है ठीक है नहीं कटता है तो फिर कटर की सायता से आप बाखी की जड़ों को काट दीजि और बिल्कुल साथदानी से यहां देखिए इसकी जो रूट बोल हो बिल्कुल भी मैंने इसको डेमेज नहीं किया बहुत आराम से निकल गया था और बहुत अच्छे से यह इस तरीके से हम इसको खड़ा कर देते हैं इसके बाद हम मिट्टी तयार करेंगे इसके बाद हम इंची का पोट है देखें और मिट्टी इसके अंदर और बना के रखी वी थी पहले क्योंकि जब मैंने इसको स्टरलाइज किया था पूरी मिट्टी को रूट ओगार्ण में तो स्टरलाइज करने के बाद इसके अंदर खात वगरा मिक्स करके मैंने सारे पोर्स और पूरी तरह से इसमें सेट नहीं हुआ है लेकिन हाँ थोड़ा सा नीचे मिट्टी सॉफ्ट है तो यह आराम से नीचे बैढ़ जाएगा और साइडों में जो जगे बची है उसमें हम यह जो एक्स्ट्रा मिट्टी यहां से निकाले थी इसको फिल कर देंगे अगर आप शमी का नया प्लांट लगा रहे हैं तो उसके लिए जब मिट्टी बनाते हैं पोटिंग सोई बनाते हैं तो उसके अंदर 50% गार्डन सोई लीजिए 30% कंपोस्ट एड़ कीजिए और 20% उसके अंदर सेंड इस्तमाल कर सकते हैं और इन सभी का एक अच्छा सा यह में बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है तो इसको थोड़ा कैल्शियम की पूर्ति उससे हो जाएगी तो स्टोंडस्ट आप डाल सकते हैं तो स्टोंडस्ट अगर नहीं है तो जो खटी च्छाच हमारी होती है दही या च्छाच जो बासी बच जाता है उसको लिक्वीड करके उसका लिक्वीड बनाकर उसको भी आप प्लांट के अंदर दे सकते हैं कुछ लोग इसमें बॉन मिल डाले की सला देते हैं लेकिन यह पूजनिय पोदा यानि कि हिंदू धर में इसकी पूजा की जाती है तो हम इसके अंदर बॉन मिल इस्तमाल नहीं करेंगे इसलिए जो केल्शियम के दूसरे option है उनका इस्तमाल हम कर सकते हैं जो और गैनिक और करेलू option हमारे पास already मोजूद है तो उसका इस्तमाल आप कर सकते हैं इसके बाद प्लांट के अंदर अच्छे से पानी दीजिए पानी इतना दीजिए कि ओ नीचे से ट्रेनेज होल से बाहर निक निकलते हैं तो उसके राइट साइड में तो उसके राइट साइड में इसको प्लेस की जाए यानि कि जब आप घर से निकले तो पॉजिटीव एनर्जी साथ लेकर जाए और जब घर के अंदर गुसे तो नेगिटिविटी को बाहर छोड़ के आए तो दोस्तों बहुत ही कि पूजा की जाती है हमारे धर्म शास्त्र में इंदू गर्ण में बहुत ज्यादा मानेता है इसकी तो इस प्लांट को बहुत आसानी से आप अपने घर के अंदर उगा सकते हैं और इसका लाब उठा सकते हैं तो दोस्तों यहां आपने देखा कि किस तरीके से हमने अपने श सब्सक्राइब करें और किसी भी क्वेरी या कोशन के लिए कमेंट बोक्स में जाकर कमेंट करें थैंक यू